यदि आप अपने जीवन के तरक्की, उन्नति और सफलता के विषय में सोचते हैं, यदि आप जीवन में हर कदम कदम पे सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, आप परीक्षा इंटरव्यू में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, आप कोर्ट कचहरी मुकदमों में पूर्णतः जीत हासिल करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप जहां भी जाएं आपका सम्मान हो, आपकी बातें लोग सुनें और आपकी बातों का पूरा पूरा प्रभाव सामने वाले व्यक्ति पर पड़े। आप अपने जीवन में मानसिक, भौतिक या आर्थिक रूप से पूर्णतः सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आज मैं आपको एक बहुत ही चमत्कारी जड़ी बूटी के बारे में बताऊंगा, एक बहुत ही चमत्कारिक तांत्रिक पौधे के बारे में बताऊंगा, जिसके माध्यम से आप प्रत्येक क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। आप जहां भी जाएंगे आपका मान और सम्मान होगा, आपके सारे काम बनेंगे, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। तो आइए जानते हैं उस चमत्कारी जड़ी बूटी के विषय में जो आपको प्रत्येक क्षेत्र में सफलता प्रदान करने में पूर्णतः समर्थ है। इस दुनिया में सैकड़ों प्रकार की दुर्लभ, अलौकिक और चमत्कारी जड़ी बूटियां पाई जाती हैं। इन्हीं चमत्कारी जड़ी बूटियों में एक पौधा है अपराजिता। अपराजिता का पौधा सिम्बी कुल का एक लता जाति का पौधा है। इसके पौधे दो प्रकार के होते हैं, एक का फूल सफ़ेद और दूसरे का नीला होता है। इसके पौधे पेड़ पौधों और झाड़ियों में चढ़े रहते हैं। इसका फूल गाय के कान के समान होता है, इसलिए इसे गोकर्णी भी कहा जाता है। तांत्रिक ग्रंथों में अपराजिता के पौधे को बहुत ही चमत्कारी माना गया है। कहा गया है कि यदि रवि पुष्य नक्षत्र में अपराजिता की जड़ को विधि पूर्वक निमंत्रण देकर प्राप्त कर लिया जाए तो यह अत्यंत चमत्कारी गुणों से युक्त हो जाती है। उसके बाद अपराजिता जड़ी का सैकड़ों प्रकार के चमत्कारिक तांत्रिक प्रयोगों में काम लाया जा सकता है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि यह जड़ी मनुष्य को अपराजित बनाने वाली है। यदि अपराजिता की जड़ी को विधि पूर्वक रवि पुष्य नक्षत्र में लाकर धूप, दीप, अक्षत, कुमकुम, अष्टगंध इत्यादि से इसका पूजन करके ताबीज में भरकर यदि गले में पहन लिया जाए तो उसे प्रत्येक क्षेत्र में पूर्णतः सफलता प्राप्त होती है। इस ताबीज को धारण करके यदि परीक्षा, इंटरव्यू, कोर्ट कचहरी या मुकदमों में जाने से पूर्णतः सफलता प्राप्त होती है और वह जहाँ भी जाता है उसका प्रत्येक कार्य बनता है और उसके वाणी में एक विशेष प्रकार का दिव्यता और तेजस्विता आ जाती है।